गुड मॉर्निंग आज हम लोग मैथेमेटिक्स वर्क बुक के अंदर कम्प्लीट करेंगे बार पेज नंबर 20 अना सब्ट्रेक्शन स्टोरी यह हम बुक में अल्रेडी कर चुके हैं यहाँ पर हमको कुछ एक्सेसाइजे जो कम्प्लीट करनी है हरा इषिज आईडिश ने परसेस को थ्री कुकेश दी थी त्री में से उसने ट्व खा ली अब उसके पस कितनी कुकी बची हमको भी निकालना है हमको क्या बिशक परना पड़ेगा सब्टुरेक्शन how many cookies does versus have 3 cookies, तो हम लोग यहां लिखेंगे number 3, और कितनी खाई उसने, 2 2 उसने खाले, यहां हम लिखेंगे 2, और यहां पर क्या आएगा subtraction का sign, यहां पर हम लोग subtract करने वाले, तो 3 minus 2, क्या आता 3 minus 2 1 तो answer क्या आएगा 1 cookies left इससे तरह से मारे पास एक वर है Vicky gave Kasper his dog, Kasper Vicky का dog है 7 bonds, उसको उसने 7 bonds दी he add 3 bonds how many bonds does Kasper have left Vicky ने अपने डोग को 7 bonds दी थी, 7 में से 3 bonds उसने खाली, तो अब उसके पास कितनी bonds बची, तो कितनी दी थी 7, कितनी खाली उसने 3, तो अब हम 7-3 करेंगे, 7-3 करने के आपको बहुत सारी टेक्निक आपको reverse counting यूज़ कर सकते हैं आप लोग number line यूज़ कर सकते हैं या आप mentally भी यूज़ करके निकाल सकते हैं, आप finger पर count कर सकते हैं 7-3 हम करेंगे 7-3 करेंगे 6, 5, 4 तो क्या आएगा, 4 number 4 तो कित्ती बहुंस बच्ची थी 4, इसी तरह से आपको ये सारी exercise solve करनी है पहले आपको समझना है कि यहाँ पर story में क्या लिखा हुआ है इसको समझना जरूरी है, सिर्फ number नहीं देखना आपको समझना है क्या लिखा है और क्यों हम लोग subtract कर रहें next exercise है हमारे पास equal groups की यह हम लोगों ने book में किया था यहाँ पर हमको equal groups बनाने होते है तो पहली वाली हमको क्या करना है देखो read करो, read करना बहुत important है 5 groups of 3 pencils in each group how many groups? 5 groups of 3 pencils तो एक group में कित्ती पेंसिल होगी? 3 और हमको total group कित्ते बनाने? 5 तो हम लोग 3 pencils के group बनाना शुरू करेंगे group कैसे बनाते है हम लोग circle से यह 3 pencils हो गई, 1, 2, 3 एक group हो गया, फिर 1, 2, 3 यह हो गया, second group फिर हम लोग count करेंगे, 1, 2, 3 this is third group फिर हम लोग count करेंगे, 1, 2, 3 this is fourth group and फिर count करेंगे, 1, 2, 3 this is the last, this is fifth group कितनी हो गई 5 groups of 3 pencils, count करो group 1, 2, 3, 4, 5, तो 5 groups of 3 pencils और हर group में pencils कितनी है, equal है, यहां भी 3 है, 3, 3, 3, तो सब group में कितनी pencils है, equal pencils है, यह equal groups कहलाते हैं, इसी तरह से आपको यह सारे groups यहां पर create करने, पर पहले आपको इसको पढ़के समझना पड़ेगा, कि हमको कितनी pencil के group बनाने ह की?